नमस्कार मैं प्रग्या बिहारी न्यूस में आपका स्वागत है खब्रोक्योर बढ़ने से पहले एक नजर सुख्यों पर बिपीए से सिक्छक भरती परिक्षा का कट ओफ जारी बिहार से दिल्ली बंगाल पंजाब जाने वाली कई ट्रेनों का बदला रूट बिहार सिक्छक बहाली के 70,000 पदों पर बहाली के लिए तैयारियां शुड़ू सुवे के 1240 स्कूलों में ICT लैब बन अपनी शांदार फॉर्म का विडाट कोहली ने खोला राज इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खब्रोक्योर विस्तार से BPS से सक्छक भरती परिक्षा का कट ओफ जारी बिहार लोग सेवा आयोग के द्वारा सक्छक न्यूकती का कट ओफ मार्क्स चारी कर दिया गया है बतादी के जारी के गए कट ओफ में सरवाधिक मांक्स मध्यमिक सक्षकों के लिए समाजिक विग्यान विशय में रहा जो अनरक्षित श्ट्रेणी में 74 है इसके अलावा अन्य में अनरक्षित श्ट्रेणी में माध्यमिक सक्षकों का कट ओफ 72 है अकाउंटेंशी का 65, कम्प्यूटर साइंस का 63 और बिजनस स्टडीज का कटफ 61 है मालुम हो कि अधिकतर विश्यों में आरक्षित वर्थ की महिलाओं के लिए कटफ 49 रहा है ऐसे में जो लोग कटफ देखना चाहते हैं वह BPSC की आधिकारिक वेबसाइट BPSC.BIH.NIC.IN पर जाकर देख सकते हैं विहार से दिल्ली, बंगाल, पंजाब जाने वाली कई ट्रेनों का बदला रूट अगर आप दुरका पूचा देशडा के बाद बिहार से दूसरे राज्य जा रहे हैं तो यह खबर आपके लिए हैं बतादी के रेलवे के मताबिक भटनी सेक्षन पर प्री एनाई वर्क के कारण बिहार से दिल्ली, बंगाल, पंजाब जाने वाली कई ट्रेनों के पड़िचालन का रूट बदल दिया गया है वही इसके लावा एक दो पाँच तीन आठ और एक दो पाँच तीन साथ पोरबंदर मुझा पर पोरबंदर एक्सप्रेस रद रहेगी नवंबर में 703 बसों से गांधी मैदान आएंगे नव नियुक्त सक्षक सक्षा विवाग के अपर मुख्य सचीव केके पाठक के द्वारा सभी जिला सक्षा पदादीकाडियों को दिशा नर्देश देते वे कहा गया है कि बिहार लोग से वायोग की तरफ से हाली में नव नियुक्त 1,20,336 विद्याले अध्यापकों में से 95,036 सक्षकों को तदर्थ नियुक्ती पत्र जिलों में कलेक्टर और कमिशनर 2 नवंबर को बाटेंगे पतादी की 2 नवंबर को मुख्य मंत्रे नितीश कुमार की मौझूद्गी में कांधी मैदान में 25,300 विद्याले अध्यापकों को तदर्थ नियुक्ती पत्र बाटे जाएंगे और ग्रामीन कारे विभाग में कुल 631 अफसरों और कर्मियों को उच्छतर प्रिभार दिया गया है जिसमें से जल संसाधन विभाग में कारेड़त 523 और ग्रामीन कारे विभाग में 98 अधिकारियों कर्मियों और अभियंताओं को प्रमोशन दिया गया है बता दे कि ग्रामीन कारे विभाग के विशेश सचीफ संजय दूबे की ओर से अधिसूशना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि ग्रामीन कारे विभाग में 98 सहायक अभियनताओं को कारे पालक अभियनता की जिम्यदारी दी गई है वही जल संसादन विभाग में अभियंता प्रमुक के 3, मुख्य अभियंता के 13, अधिक्षन अभियंता के 24, काड़ेपालक अभियंता के 203, सहायक अभियंता के 201, उचवर्गे लिपीक के 3, निम्नवर्गे लिपीक के 4 वह संक्या पदाधिकारी के 2 पदों पर उच्थाई प बहार सौपा गया है सूबे के 1240 स्कूलों में ICT लैब बंद बहार सरकार के सक्षा विभाग के नरिक्षन में यह जानकारी निकल कर सामने आई है कि सूबे के 1240 स्कूल ऐसे है जहां के ICT लैब बंद है और वहां कम्प्यूटर की पढ़ाई नहीं हो रही है ऐसे मेबस को लेकर जला सिक्षा पदादिकारी और जला सिक्षा कारिक्रम पदादिकारी को पत्र लिख कर इसकी जानकारी दी गई है और यह नर्देश यह आ गया है कि ऐसे स्कूलों पर सभी D.E.O. के दवरा चुर्माना लगाया जाए आपकी जानकारी के लिए बता दे कि वर्स 2023 में राज्चे के 2454 मध्य और माध्यमिक विद्यालियों में ICT लैब स्थापित की गए थी ताकि स्कूली बच्चों को कम्प्यूटर की सच्छा मिल सके लेकिन अब इनमें से लगभग 50% स्कूलों में सही धंग से ICT लैब का संचालन सही धंग से नहीं किया जाता है त से तो हम सभी वाकिफ है लेकिन इसके बावजूद भी हमें आए दिन इससे जुरे मामले सुनने को मिलते रहते हैं हालाके इन पर नकेल कसने के लिए उतपात विवाग के ओर से जीतोर कोशिश की जा रही लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही इल्टा सराब तसकर आए दिन तसकरी के लिए नए नए तरीकों का निजाद करते रहते हैं बतादे कि ताजा मामला बगा के धना थाना छेतर अंतरगत धवया मोर के पास का है जहां गुप्त सूशना के आधार पर पुलिस के द्वारा काड़वाई करते वे तीन सराब तसकरों को और सरसर्ट लीटर देशी सराब के साथ बरामत किया गया है बतादे कि जिन तीन तसकरों की गिरफतारी की गई है उनकी पहचान अमरजीत राओ, अर्विन स्टिंग और रामप्री इतियादव के रूप में की गई है विहार सक्षक बहाली के 70,000 पदों पर बहाली के लिए तैयारियां शुरू प्रजे सरकार के ओर से बहुत जल्दी बिहार में सक्षक के 70,000 पदों पर बहाली निकाली जाने वाली है इसको लेकर सक्षा विभाग के ओर से तयारियां शुरू कर दी गई है पतादे के सामाने प्रिशासन विभाग के दोरा विहार लोक सिवा आयों को अधियाचना भेज दी गई है पतादे के 70,000 पदों में माध्यमिक उच्माध्यमिक सक्षकों के 37,710 पद और मध्य विद्याले के सक्षकों के 31,982 पद हैं वहीं मालम हो कि सिख्चा विभाग का मानना है कि 70,000 पदों पर बहाली पूरी होने के बाद राजित सरकार पर वीतिय बोज सालाना 5,512 करोड उपए का अत्रिक्त खर्चाएगा पतादे कि मीडिया में चल रही खबड के नुसार आयोग की तरफ से नई टीचर बहाली का विग्यापन आक्टूबर के अंतम या नवंबर के पहले सप्ता में जारी किया जा सकता है पुर्व MLC विभूती कवी के निधन पर स्थीयम नितीश ने जताया शोक पिहार के मुख्यमंत्रे नितीश हुमार के द्वारा पुर्व विधान पारसद अभिभूती कवी के निधन पर गहरी शोक समबीदना व्यक्त की गई है उन्होंने अपने शोक समबीदना में कहा है कि वे एक कुसर राजनेता एवं समाज से भी थे उनके निधन से राजनेतिक एवं समाजिक छेतर में अपूर्णियच हती हुई है बतादे के मुख्यमंत्रे के द्वारा निवंगत आत्मा की चीर सांती तथा उनके परिजनों को दुख की इस घड़ी में धैरे धारन करने की शक्ती प्रदान करने की ईश्वर से प्रातना की गई है इसके साथ ही बिहार विधान परिसत के सभापती देवेश चंदर ठाकुर के द्वारा भी कॉंग्रस की वरिष्ट नीता इवं बिहार विधान परिसत के पूर्वसदर से विवूती कवी के निधन पर शोक व्यक्त किया गया है जनसंपर्क विभाग के 13 अधिकारियों को मिला उच्तर प्रभार बिहार में विविन विभागों में सरकारी अधिकारियों और कलमचारियों का प्रमोशन का सलसला जारी है इसी कड़ी में अब सूशना एवं जन्संपर्ग विभाग के दोरा एक अधिसूशना जारी की गई है जिसमें जानकारी दी गई है कि बिहार सूशना सेवा के 10 सहायक निदेशक और 3 उपनिदेशकों को उसतर प्रभार दिया गया है। बतादे किसमें बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार के जन संपर्कप पदाधिकारी विरंतर कुमार शुकल एवां मनोज कुमार के भी नाम शामिल है जिने सहायक निदेशक से उपनिदेशक का उच्छतर प्रभार दे दिया गया है। कारे आले में बिहार के पुर्व मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंग की जयनती पर समारों का आयोजन किया गया इस दौरान कॉंग्रस के तमाम बड़े निता कारीक्रम में मौजूद रहे। स्रीकृष्ण सिंग जयनती कारीक्रम का योजन किया गया है। में से दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों की संक्या करीब 14,000 यानी की 12 प्रतीशत है। पतादी के सभी प्रात्मिक सक्षक के रूप में चयनत हुए हैं वहें में सबसे अधेक उत्तर प्रदीश राज्यों के हैं। इसके अलावा जारकन हड्याना आदी राज्यों के अभ्यर्थि शामिल हैं। रूप हले परदे पर श्री राम की भुमिका में दिखेंगे खिसारी लाल यादब। हमने कई कलाकारों को टीवी पर राम सीता समेत अने करदार निभाते देखा है, जो हमेशा से हमारे मन को मोहने वाला होता है। बता दे कि अब राम की भूमिका में भोजपूरी फिल्म के एक्टर खिसारी लाल यादव भी नज़र आने वाले हैं। तरसल भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री के दौरा राम कथा पर एक फिल्म का रिर्मान किया जा रहा जिसका नाम राजा राम रखा गया है। मालमों किस की एक जलक तब दिखी जब देशरा की मौके पर खिसारी लाल याद धनुशपान लिए नज़र आए। वह इस तोरान उनके साथ भोजपूरी फिल्म में डेब्यू करने वाले राहुल शर्मा लक्षमन की भूमिका में नज़र आए और मा जानकी के खिरदार में सोनी का ग जेडियू और बीजेपी में पोस्टर और काटून वार जारी है इसी करी में अब जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा आजादी से पहले का एक पोस्टर एक्सपर जो की पुर्व में ट्वीटर हुआ करता था उश पर स्रेयर किया गया है और ट्वीट कर महात्पा गांधी सरदार पटेल शुवाश चंद्र बोस राज गोपालाचारी पंडित नहरू आदी को रावन बताया था मालू हो किससे पहले बीजेपी के ओर से मुख्य मंत्र नितीश कुमार को पोस्टर के जरिये रावन बताया था तो वहीं उसके जवाब में जेडिय को लेकर मोधी सरकार पर बरसी जेडियू राम मंदृ निर्मान और राम लिला की प्रांट प्रतिस्ठा को लेकर जेडियू नीत शोक चौतरी के द्वारा किंद्र सरकार पर हमला बोला गया उन्होंने कहा कि अगले वर्स 25 जन्वरी 2030 को राम लला के मंदर की प्रान प्रतस्ठा होगी लेकिन क्या राम मंदर के निर्मान से देश के उन गड़ीब के बच्चों का भला हो जाएगा जो सूर के साथ सो रहे हैं उन्होंने कहा कि देश के गड़ीवों को राम लिला से क्या मतलब है जिने सनातन धर्म से अच्छूत मान कर रखा है विपक्षी दलों के इंडिया गड़बंधन बनने से बीजपी और मोधी सरकार अब देश के नाम बदनली की बात कर रही है ऐसे में अगर देश का नाम इंडिया की जगह पर भारत बोलना है तो देश के प्रधान मंत्री को हिम्मत दिखाना चाहिए और संसद में विशे इस सत्र बुला कर एक बिल लाना चाहिए अपनी शांदार फॉर्म का विराट कोली ने खोला राज मौझदा विश्व कप में भारत के स्टार बल्लेबाज विराट कोली का फॉर्म काफी शांदार चल रहा है पतादे की कोली टुर्नामेंट में भारत के लिए सबसे ज़ादा रन बनाने वाले खिलारी है वहीं अब उन्होंने अपनी शांदार फॉर्म को लिकर राज खोला है उन्होंने कहा कि मैंने हमीसा इस पर काम किया है कि मैं हर दिन हर अभ्यास सत्र हर साल और हर सत्र में खुद को कैसे बेतर बना सकता हूँ इसी ने मुझे इतने लंबे समय तक खेलने और प्रदर्शन करने में मदद की है और उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता है कि इस मान सकता कि बिना लगतार अच्छा प्रदर्शन करना संभव है क्योंकि अगर प्रदर्शन ही आपका लक्ष है तो कोई भी कुछ समय बाद संतुस्ट हो सकता है और अपने खेल पर काम करना बंद कर सकता है मेरा लक्ष हमेंसाब बहतर होना रहा है ना कि उत्कृष्ट का पीछा करना क्योंकि इमानदारी से कहूं तो मैं नहीं जानता कि उत्कृष्ट की परिभाशा क्या है और उने कहा कि इसकी कोई सीमा नहीं है नहीं कोई निर्धारित मानक है कि जब आप यहां पहुंचोगे तो आप उत्कृष्टा हासल कर लोगे अब बरते हैं आज के पांच सवाल की ओर हमारा पहला सवाल है गَّंचोशन मुख्य मंत्रे नितीश कुमार के द्वारा नव निवक्त सक्षकों को निवक्ति पत्र कप दिया जाएगा ओप्शन A 1 नमबर 2023, ओप्शन B 2 नमबर 2023, ओप्शन C 3 नमबर 2023, ओप्शन D 4 नमबर 2023 इसका सहीध तरह है ओप्शन B 2 नमबर 2023 अगला सवाल, वर्स 2023 में राजी के कितने मध्य और माध्यमिक विद्यालियों में ICT लैब स्थापित की गई है ओप्शन A 1240, ओप्शन B 2454, ओप्शन C 2002, ओप्शन D 2565 इसका सहित तरह ओप्शन B 2454 अगला सवाल, भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री के द्वारा राम कथा पर बनाई जाने वाली फिल्म के नाम क्या है ओप्शन A रामायन, ओप्शन B राम सीता, ओप्शन C राजा राम, ओप्शन D आदिपुरुस इसका सहित तरह ओप्शन C राजा राम अगला सवाल, अग्रणी पत्रिका के संपादक कौन थे? ओप्शन A नाथुराम गोड से, ओप्शन B सावर्कर, ओप्शन C राज गोपाराचारी, ओप्शन D महात्मा गांधी इसका सहित तरह ओप्शन A नाथुराम गोड से अगला सवाल, विहार में दूसरे राज़े के कितने अभिरती सिक्षक बने हैं? ओप्शन D 15,000, ओप्शन D 12,000, ओप्शन C 20,000, ओप्शन D 14,000 इसका सहित तरह ओप्शन D 14,000 बीते दिन हमारे दुरा पूछी का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपने जाप हमें हमारे comment section box में लिख कर दिया है जिन्होंने हमाय दुरा पूछे का सवाल का जवाब दिया है के तमाम खबरों के साथ बने रहे निकली देखते रहें बिहारी न्यूस और साथ ही अगर आप यूटूब से देखना चाल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बूक से देखने तो फेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद